iOS 17.4 का अपडेट आ गया है आप सबके ही डिवाइसेस के ऊपर। कल ही अपडेट जो है वो रिलीज हो गया था, आप सबको आपके फोन्स के ऊपर देखने को मिल जाएगा। मैं एक दिन लेट चल रहा हूँ। यहाँ पे जो साइज है वो है 1.7 जीबी। ये जो साइज़ है कम या ज़्यादा हो सकता है। कईयों ने मुझे स्क्रीनशॉट भेजा, उनके पास 1.2 जीबी, 1.3 जीबी है और कईयों के पास 4-5 जीबी भी है। तो साइज़ का तो आपको कभी भी वरी नहीं करना है, वो तो काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं उनके ऊपर वेरी करता है, तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है। जो फीचर्स हैं वो सबको सेम ही मिलेंगे। और क्योंकि एक बहुत बड़े साइज वाला अपडेट है तो मैं आप सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप इसको वाईफाई के ऊपर ही अपडेट करना, हॉटस्पॉट वगैरह मत यूज करना क्योंकि कई बार बीच में ही रुक जाता है। तो प्लीज वाईफाई यूज करो इसको इंस्टॉल करने के लिए। और अगर आप लोग अपने पीसी के साथ इसको अपडेट करना चाहो तो वो और भी बेटर है, बट वहां पे साइज जो है वो 5 से 6 जीबी तक चले जाता है, तो वाईफाई बेस्ट रहेगा। और iOS 17.4 का सबसे बड़ा फीचर जो है वो हम लोगों को नहीं मिलने वाला है, वो मिलेगा यूरोपियन यूनियन की कुछ कंट्रीज के अंदर रहने वाले लोगों को, क्योंकि वहां पे यूरोपियन यूनियन ने फोर्स किया था एप्पल को कि अगर आप लोग ये फीचर हमें नहीं दोगे तो आप अपने आईफोन्स को सेल नहीं कर पाओगे यूरोप के अंदर, और एप्पल वैसा कर रहा है। अब iOS 17.4 को इंस्टॉल करने के बाद अगर आप यूरोपियन यूनियन में रह रहे हो तो वहां पे आप लोगों को साइड लोडिंग मिल जाएगी, यानी कि अभी तक जैसे हम लोग ऐप स्टोर यूज करते हैं ऐप्स को डाउनलोड करने के लिए, अब यहाँ पे आपको इस ऐप स्टोर के अलावा कुछ और ऐप स्टोर्स भी मिल जाएंगे जहां से आप जो ऐप्स हैं उनको डाउनलोड कर सकते हो। एप्पल पे के अलावा भी आप डिफरेंट मेथड्स को यूज कर सकते हो पेमेंट्स के लिए, जो कि बहुत ही बड़ी चीज है, बट अभी ये किसी भी और जगह पे नहीं है, सिर्फ यूरोपियन यूनियन में ये आपको मिल रहा है। तो ये सबसे बड़ा फीचर है। तो जितने भी लोग यूरोप में हैं और वो लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे, उनको ये चीज चाहिए थी, उनके लिए गुड न्यूज है। इसके अलावा अब जो मैं फीचर्स आपको बताने वाला हूँ ये हम सबको ही मिल जाएंगे। तो सबसे पहला फीचर जो हमें मिल रहा है वो है यहाँ पे हमें नए इमोजीज मिल रहे हैं, जैसे phoenix, lime, broken chain, shaking heads, ये सारे इमोजीज आपको मिल जाएंगे इमोजी कीबोर्ड के अंदर। और यहाँ पे 18 पीपल एंड बॉडी इमोजीज जो है वहां पे आपको ऑप्शन मिल रहा है कि उनको फेस आप कर सकते हो किसी भी डायरेक्शन में। इमोजीज के बाद यहाँ पे जो दूसरी चीज आई है वो है पॉडकास्ट के अंदर। पॉडकास्ट अगर अब आप सुन रहे हो तो यहाँ पे एक नया बटन आपको मिल रहा है ट्रांसक्रिप्ट वाला। अगर आप इस पे क्लिक करते हो तो यहाँ से ट्रांसक्रिप्ट खुल जाएगी। अब आप इस तरीके से पढ़ भी सकते हो। तो अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी वीक है, आपको समझ नहीं आ रहा है कोई भी, तो अब यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हो सुनने के साथ साथ ही। और ऐसे अगर आप नीचे को स्क्रोल कर रहे हो, जिस भी जगह पे आप टैप करोगे वहीं से जो पॉडकास्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा चलना। तो ये एक अच्छी चीज है। और अगर आप कोई चीज सर्च करना चाहते हो पॉडकास्ट के अंदर तो अब यहाँ से सर्च भी कर सकते हो, तो काफी कूल चीज। और यहाँ पे अभी ये जो फीचर है ये सपोर्ट करता है French, Spanish, English and German. और यहाँ पे आप एक्सेसिबिलिटी जो फीचर्स रहते हैं जैसे टेक्स्ट साइज, इंक्रीज कॉन्ट्रास्ट या वॉइस ओवर, उसके साथ भी इस चीज को यूज कर सकते हो। और अब यहाँ पे एक नया फीचर आ गया है iOS 17.4 में सिरी के लिए। तो अगर हम सिरी के अंदर यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखता है मैसेजिंग विद सिरी। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है ऐड लैंग्वेज का। तो अब यहाँ पे आपको सपोर्ट मिल रहा है काफी सारी लैंग्वेजेस का, ये आप देख सकते हो, Chinese, Arabic, French, German, Hebrew, Korean, Russian. तो इनमें से किसी भी लैंग्वेज का मैसेज अगर आपको आता है तो सिरी अब उसको पढ़ के आपको सुना सकती है, अगर आपने अनाउंस मैसेजेस वाला जो फीचर है ऑन किया हुआ है। तो ये एक नई चीज आ गई है iOS 17.4 के अंदर। इसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग चलते हैं फेस आईडी एंड पासकोड के अंदर, तो ये एक फीचर हमें कुछ ही दिन पहले मिला था, स्टोलन डिवाइस प्रोटेक्शन वाला। इसके अंदर अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे एक नया फीचर आ गया जहाँ पे जो सिक्योरिटी डिले है उसको आप चाहो तो ऑलवेज पे रख सकते हो या अवे फ्रॉम फैमिलियर लोकेशंस पे रख सकते हो। ऑलवेज पे अगर आप रखोगे तो जिसको भी पासवर्ड चेंज करना चाहे वो किसी भी लोकेशन पे हो उसको एक घंटा वेट करना पड़ेगा। बट अगर आप अवे फ्रॉम फैमिलियर लोकेशंस रखते हो तो यहाँ पे जब आप अपने घर पे हो आपके फोन को पता होगा कि ये मेरी लोकेशन है, ज्यादा टाइम स्पेंड करता हूँ, तो वहां पे वो जो सिक्योरिटी डिले है नहीं आएगा। तो काफी लोगों को इसमें प्रॉब्लम आ रही थी, तो अब आपके ऊपर आप, आपको ऑप्शन चाहिए था, एप्पल ने दे दिया है। और सबसे बड़ा फीचर यहाँ पे आया है iPhone 15 and 15 Pro users के लिए। सिर्फ iPhone 15 सीरीज में ये फीचर आपको देखने को मिलेगा। अगर हम जाते हैं बैटरी के अंदर तो अब यहाँ पे आपको एक नया सेक्शन मिल रहा है बैटरी के लिए। अब आप देख सकते हो बैटरी हेल्थ का जो सेक्शन है वो ऊपर आ रहा है, चार्जिंग ऑप्टिमाइजेशन जो है वो नीचे आ रहा है। तो अगर मैं इसमें जाता हूं तो यहां से आप सेट कर सकते हो कि आपको ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग चाहिए, 80% लिमिट चाहिए। ये जो ऑप्शन है ये अलग कर दिए हैं और बैटरी हेल्थ जो दिखती है वो अलग से दिखती है। और एक चीज और, क्योंकि मैं यूएस में हूं इसलिए मुझे ये ऑप्शन दिख रहा है क्लीन एनर्जी चार्जिंग वाला, ये शायद आपके एरिया में आपको ना दिखे तो इसकी आपको टेंशन नहीं लेनी। अब अगर मैं बाहर चलता हूँ तो यहाँ पे बैटरी हेल्थ के अंदर अगर हम लोग जाते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हो नॉर्मल मैक्सिमम कैपेसिटी बताई हुई है और यहाँ पे साइकिल काउंट्स भी बताए हुए हैं कि 162 साइकिल काउंट्स अभी तक हो चुके हैं, यानी कि एक बार फुल चार्ज और डिस्चार्ज तो उसको एक साइकिल काउंट माना जाता है। और यहाँ पे एक और चीज भी आई है iPhone 15 सीरीज के अंदर, चाहे वहां पे 15 हो, 15 प्लस, 15 प्रो या 15 प्रो मैक्स हो, उन सब में जो साइकिल काउंट है वो पहले 500 होते थे। इससे पहले वाले जितने भी फोन है वहां पे जब 500 साइकिल्स हो जाती थी तो वो जो बैटरी हेल्थ है वो 80% हो जाती थी। अब एप्पल ने इसको डबल कर दिया, यानी कि iPhone 15 सीरीज के फोन्स के अंदर 1000 साइकिल के बाद 80% बैटरी हेल्थ आपको देखने को मिल सकती है। चाहे साइज सेम ही है बैटरी का, बट एप्पल ने iPhone 15 सीरीज की जो बैटरी हेल्थ है उसको काफी ज्यादा बढ़ा दिया। अब आप उसको काफी लंबे समय तक सस्टेन कर पाओगे। तो iPhone 15 यूजर्स के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज है कि ऑलमोस्ट जो आपकी बैटरी हेल्थ है वो डबल हो गई है बाकी सारे आईफोन्स के कंपेरिजन में। और एक चीज अभी ये बनाते बनाते मेरे दिमाग में है कि यहाँ पे जो साइड लोडिंग वाला फीचर है जो यूरोपियन यूनियन का है, उसको आप ऐसे नहीं यूज कर सकते हो कि आप सोचोगे कि यार मैं रीजन चेंज कर लेता हूं अपना और उसके बाद मैं यूज कर पाऊंगा, ऐसा नहीं होगा। आपका जो फोन है वो जीपीएस को ट्रैक करेगा, वो जीपीएस सिग्नल के ऊपर बेस्ड रहेगा। तो अगर आप यूरोप में होगे तभी आप उसको यूज कर पाओगे, उसके अलावा कोई भी मेथड नहीं है साइड लोडिंग को किसी और जगह पे यूज करने का। और एक नया फीचर आ गया iOS 17.4 के अंदर। यहाँ पे अगर आपको कोई भी एप्पल वेरीफाइड बिजनेस कॉल करता है तो उनका नेम, लोगो या डिपार्टमेंट जो भी नेम होगा वो यहाँ पे आपको दिखने लग जाएगा कॉलर आईडी की तरह। और ये सेम रहेगा मैसेजेस में भी, तो ये भी एक नई चीज है, बट ये काम करेगा सिर्फ एप्पल वेरीफाइड बिजनेसेस के लिए, बाकी किसी के लिए नहीं। और यहाँ पे एक और नई चीज है iOS 17.4 के अंदर। अगर हम लोग म्यूजिक ऐप के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे अब आप लोग देख रहे होगे कि होम लिखा हुआ दिख रहा होगा आपको। पहले ऐसा नहीं था, पहले यहाँ पे लिसन नाउ था। और इसके अलावा अगर हम पॉडकास्ट में भी चलते हैं तो यहाँ पे भी आप देख रहे हो जितनी भी इनकी मीडिया एप्स हैं सब में आपको होम दिखेगा। सारी चीजों को इन्होंने एक ही नाम दे दिया, वो है होम। जब आप पहली बार iOS 17.4 को इंस्टॉल करोगे और एप्पल म्यूजिक खोलोगे तो वहाँ पे टॉप पे ही आपको दिख जाता है listen now is now home. तो ये पॉडकास्ट के लिए भी रहेगा और एप्पल म्यूजिक के लिए भी। और यहाँ पे एक नया फीचर आ गया है, ये एप्पल पे वाला जो सिस्टम है वो इंडिया में अभी नहीं चल रहा है एप्पल कैश वाला, बट जहाँ पे आप इसको यूज कर सकते हो वहां पे अब आप एक वर्चुअल कार्ड नंबर जो है वो क्रिएट कर सकते हो, ताकि अगर आप शॉपिंग कर रहे हो और वहां पे वो लोग एप्पल पे को सपोर्ट नहीं करते हैं तो ये जो वर्चुअल नंबर है आप इसको यूज कर सकते हो। इस इन्फॉर्मेशन को फिल कर आप जो भी लेना चाहो वो ले सकते हो। ये ऑप्शन भी एकदम नया नया आया है iOS 17.4 के अंदर। और इसके अलावा यहाँ पे एक विजेट हमें मिल जाता है नया, जो कि है क्लॉक डिजिटल। ये जो क्लॉक डिजिटल वाला नया विजेट है ये टाइम के हिसाब से चेंज होता रहता है। तो अभी जैसे मेरे यहाँ पे दिन है तो यहाँ पे दिन दिख रहा है, अगर रात होगी तो ये रात दिखने लग जाएगा। तो एकदम नया विजेट आ गया है iOS 17.4 में। इसके अलावा कुछ बग फिक्सेस भी हैं iOS 17.4 के अंदर, जहां पे फाइंड माई के अंदर जिनको भी अगर आप पीपल के अंदर जा रहे थे और वहां पे जिनको भी आप ट्रैक करना चाह रहे थे उनका कॉन्टैक्ट पोस्टर जो है, जो उनकी कॉन्टैक्ट पिक्चर है वो बिल्कुल ब्लैंक आ रही थी, तो उसको एप्पल ने फिक्स कर दिया। और जो लोग यहाँ पे दो सिम यूज कर रहे थे और एक नंबर को प्राइमरी रखा था दूसरे को सेकेंडरी, वो अपने आप स्विच हो जा रहे थे और जितने भी ग्रुप्स वगैरह मैसेज कर रहे थे उनको पता लग रहा था। तो उस चीज को भी एप्पल ने कर दिया है फिक्स iOS 17.4 के अंदर। और ये है मेन मेन फीचर्स, और जो सबसे बड़े फीचर्स हैं वो मिल रहे हैं यूरोपियन यूनियन के अंदर। उसके अलावा ये कुछ फीचर्स हैं जो आपको मिल जाएंगे iOS 17.4 के ऊपर। और ये थी मेरी वीडियो। अगर आप मेरे से पूछो कि इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं, तो मुझे नहीं लगता कोई बहुत ज्यादा बड़ा फीचर यहाँ पे मिल रहा है, बट स्टिल मैं आपसे ये कहूंगा कि एक बड़ा अपडेट है, आपको इंस्टॉल तो कर ही लेना चाहिए। अगर आप स्किप भी करोगे तो भी आप गुड हो, कुछ ऐसा नहीं है कि जो आप मिस कर दोगे। अगर आप स्किप नहीं करना चाहते, इंस्टॉल करना चाहते हो, तो मेरी तरफ से है थम्स अप। और ये थी मेरी वीडियो, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और इस वीडियो को करते हैं खत्म, मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।